देख रहे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ रश्मी बहुबली और दबंग नेता कहे जाने वाले सुरेंद्र यादव जिन्हें इस बार महागडबंधन की सरकार में सहकारिता विभाग की जम्यदारी दी गई है उस मंत्री को इस बात का भी गया नहीं है कि पबलिक में मुझे किन शब्दों का परियोग करना है आपको बताए कि इस वक्त एक ऐसी वीडियो साबरी आई है जो हम आपको सुना भी नहीं सकते कुछ ऐसे शब्द का परियोग सुरेंदर यादव की तरफ से किया गया है जो अशोबनिये है और ये जो वीडियो है वो इस वक्त सामने आया है जिसके बाद बीजेपी मजे ले रही है चुटकी ले रही है और नितीश कैबिनेट के मंत्री पर एक बार फिर से बीजेपी हमलावर नजर आ रही है लेकिन बीजेपी की बात हम बात में करेंगे सबसे पहले जरा इस मंत्री सुरेंदर यादव की अगर हम बात करें तो अपने बहुवली और दवंग अंदाज के लिए सुरेंदर यादव जो है वो जाने जाते है इस बार नितीश कैबिनेट में सहकारिता विभाग की जुज़मेदारी है वो सुरेंदर यादव को दी गई है लेकिन कल जब मीडिया से रूबरू हुए मत्री सुरेंदर यादव और इस दौरान वो बातचीत कर रहे थे अपनी बातों को सामने रख रहे थे और इसी बीच कुछ ऐसा होता है जब सुरेंदर यादव के करीबी जो है वो उनसे कुछ कहते हैं उन्हें सलाह देते हैं और इसी बीच एक अभधर शब्द का जो प्योग है वो मंत्री सुरेंदर यादव की तरफ से किया जाता है जिसे हम आपको नहीं सुनवा सकते लेकि कि अधिया गद्धिया जो समस्याशा थिस splendour लेता पर हम अधर्य को इंट्रेस्साम कोने दिक एथो तो हमारी लंबा पारी खेढ़ने का और सुन्हीं प्रता ह mehr लंबा पारी खेले हैं इंट्रेस्ट ले लेकर लेकर अज फीर आपके इंट्रेस्ट इस पर रखिये हैं आगे आगे आउर कोई आदेश है कुछ ना है दो लोगी तो बता दे आपको कि इस वीडियो के सामने आने के बाद अब बीजेपी के अप्रवक्ता निखलानद ने इसी वीडियो को साज़ा किया है और जमक नितीश कैवनिट के मंतरी सुरेंदर यादव पर हमलावड नजर आ रहे हैं निखलानद ने अपने इस ट्वीट में लिखा है कि सुरेंदर भाई मंतरी है और उनका मंशा ठीक है इंट्रेस्ट भी लेते हैं इसमें जो बुर बकवा आपको सिखा रहा था लाइव पीसी में बताईए इसको समझ में नहीं आता है कि मंतरी को पब्लिकली ग्यान नहीं देना चाहिए मंतरी जी ठीक बोले फोटो खिचाओ लेकिन ऐसे ग्यान मत दो कि मंतरी को सब डाश समझो यानि कि ये जो बेहद ही निम्न शब्द है वो मंतरी सुरेंदर यादव की तरफ से जो है वो बोला गया जिसका जिकर तक हम इस खबर में नहीं कर सकते लेकिन ये व पर से कि आखिर क्यों इन मंतरियों को नितीश कैबिनेट में जगा दी गई है जिन्हें बोलने तक का सलीका नहीं है कि पब्लिक में उन्हें किस तरह से बात करना है कि इन शब्दों का उपयोग करना है और ये जो बेहद ही घिर्नित शब्द का उपयोग मंतरी सुरेंदर प्यादव की तरफ से किया गया इसे लेकर अब एक बार फिर से बीजेपी हमलावर नजरारी है और बीजेपी ने ये साथ रंदेश दे दिया है कि दितीश कैबिनेट में सिर्फ एक नहीं बलकि कई सारे ऐसे मंत्री हैं जिनके ऊपर जो है कई सारे मामले दर्श तो हैं ही और यहीं बजाए कि ये वीडियो इस वक्त चर्चा का विशे बना हुआ है जिसे लेकर एक बार फिर से बिहार की राचनीती में बड़ा बवाल देखने को मिलेगा फिलाल के लिए पना ही जादा अपडेट के लिए आप जुरे रही नियूस फोरनेशन के साथ नमस्कार